Big Boss 17 तो खत्म हो चुका है लेकिन जो contestants रह चुके हैं उनकी कोई ना कोई वीडियो या कोई ना कोई क्लिप हमें viral होती हुई नजर आती है और फिर वो ऐसे फैल जाती है जैसे कि जंगल में आग और शेयर में बाठ अब हुआ यह है कि जब से Big Boss 17 खत्म हुआ है तो कोई ना कुछ कहर आ है और उसकी वीडियो तो उसलियो से वाइयरल हुआ है जैसे कि अभी खनजारी की वीडियो वाइयरा हुई जब उनसे पूछा गया कि अभी शेयक कुमार कैसे लगते हैं तो पर खनजादी का रियक्शन आया कुछS लोगों आज्शन अच्छा लगा तो लोग वो ने कहा कि खानजादी खुद ही पागल है और फिर फान्स का गुस्सा खानजादी पर मतलब बढ़ गया और वो भड़क गए खानजादी के स्टेट्मेंट को सुनते हुए और साथ ही साथ उन्होंने यहां पर खानजादी को ट्रोल करना शुरू कर दिया तो चलिए यहां पर बात करते हैं जोसा कि हम सब जवानते हैं कि खानजादी और अभिशेक दो ऐसे कंटेस्टेंस थे बिग बॉस 17 के घर में जोने देखा ज़ारा था कि हां इनके बीच में बहां जाकर भी हमें रिलेशनशिप देखने को मिलेगा और इनका कुछ ना कुछ म आपकर लिया उन्हों ने कहा कि गेम पर फोकस करना अगर इस रिलेशनशिप वाले मुद्दे में कूछ जवाएंगे तो फिर गेम पर फोकस नहीं किया जोगा लेकर इन दोनों के दिल में एक सॉप कॉर्नर था दोनों को लेकर और यह दोनों प्यारी बाते भी करते थे इन हो जाएगा लेकिन बिग बॉस 17 से जब कंटेस्टिंट घर के बाहर गए तो सभी का रियूनियन अल्मूस्ट होते हुए नजर आ गया अंकिता मनारा जुत्ता जादा लड़ते थे वो भी साथ में आ गये लेकिन हमें अभिशेक और खानजादी का रियूनियन देखने को न इंटर्व्यू वा था खानजादी के जिसमें उन्होंने बोला था कि फामिली मेरी वैसी नहीं है तो थोड़ी से दिक्कत आ रही थी इसलिए मैं भी अविशेक के साथ इतना वो नहीं कर पा रही थी और जादा नहीं रह पा रही थी और भी बहुत साही चीज़े थी जिस कैसे लगते हैं तो उन्होंने कहा पागल लगते हैं वो पागल है और पूछा गया की रिष्टा कैसा है तो यहाँ आप59 आप उपर और सहले लगयाई चाहे हैं जब कि अभिष WHY को आफ जादी को फॉलोग करते हैं फिल हाल खानजादी नई statement दिया। लोगों ने ट्रॉल करते हैं लेकिन कुछ लोग कह रहे हैं कि हांजादी ऐसे ही अभिषे को प्यार कहते हैं इनका बोलनी का तरीका ऐसा हि प्याराता लेकिन कुछ लोग कह रहे हैं कि खाणजादी खुदी पागल है और वह विशेख को बोल सकते हैं खुदी पागल है विशेख के पागल बो रही है फिलहाल खाणजादी के statement पर आप anthrop का क्या खेहना है वो हम लोगों को को मैं और कर ज़रूरon बने लेगा.